पूरे देश में राजस्थान ने अपने ही तरीके का एक मॉडिफाइड लॉकडाउन तैयार किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से जब से 19 दिन के लॉकडाउन को बढ़ाने की घोषणा की गई है और उसके साथ जब आज गृह मंत्रालय की ओर से एक गाइडलाइन आ गई है तो उसके बाद में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने अधिकारियों के साथ बैठक कर कर एक फैसला लिया है, जिसमें राजस्थान के अंदर मॉडिफाइड लॉकडाउन लागू किया गया है। और इस मॉडिफाइड लॉकडाउन के जरिए अब राजस्थान के अंदर 21 अप्रैल से बहुत बड़ी राहत प्रदेश के कई लोगों को मिली है, जिसमें किसान और मजदूर वर्ग का खास तौर पर ध्यान रखा है सरकार ने।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने घोषणा की है कि 21 अप्रैल से प्रदेश के अंदर योजनाबद्ध तरीके से मॉडिफाइड लॉकडाउन लागू किया जाएगा और इसके लिए राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्रों और औद्योगिक क्षेत्रों के अंदर 20 अप्रैल के बाद से, यानी कि 21 अप्रैल से जितनी औद्योगिक इकाइयां हैं उनको शुरू किया जा सकता है, उनको शुरू करने के निर्देश मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दे दिए हैं, जिससे एक बड़ा काम हो जाएगा कि जितने भी प्रवासी मजदूर इस वक्त राजस्थान के अंदर रुके हुए हैं उनको रोजगार मिल सकेगा। और उसके साथ साथ जो स्थानीय मजदूर है जिनको इस समय नकदी की बहुत बड़ी समस्या हो रही थी, उनको परेशानी हो रही थी, रोज मेहनत करते हैं और रोज कमाते हैं, उन लोगों के लिए ये बहुत बड़ा ऐलान है, बहुत बड़ा फैसला है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का, जिसमें उन्होंने ये घोषणा कर दी है कि 21 अप्रैल से राजस्थान में औद्योगिक इकाइयां जो हैं वो शुरू हो जाएंगी, जिससे मजदूरों को रोजगार मिल जाएगा। इसके साथ ही जब बुधवार को मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने निवास पर बैठक ली तो इस उच्च स्तरीय बैठक के अंदर और बहुत सारे निर्देश अधिकारियों को दिए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि शहरी क्षेत्रों के अंदर ऐसे उद्योग स्टार्ट हो जाएंगे जहां पर श्रमिकों के लिए कार्यस्थल पर रहने की सुविधा उपलब्ध होगी। यानी कि सीधे तौर पर जो शहरी इलाके हैं वहां पर जितने औद्योगिक क्षेत्र हैं, जो उद्योग अपना शुरू करना चाहते हैं, उनको ये व्यवस्था करनी होगी कि वहां पर अगर श्रमिक के रुकने की उचित व्यवस्था होगी, उनके जो कार्यस्थल है वहां पर उनके श्रमिकों के रुकने की व्यवस्था होगी, तो वो उद्योग भी शुरू हो सकते हैं, ऐसे उद्योग को शुरू भी किया सकता है, उनको शुरू किया जाए, ऐसा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा। और ये फैसला भी खासतौर पर मजदूरों के हित में लिया गया है, क्योंकि लगातार ये खबरें पूरे देश से आ रही हैं कि मजदूरों को एक बड़ी समस्या का सामना करना पड़ रहा है और देश में पहली बार किसी राज्य के मुख्यमंत्री ने इस तरीके का फैसला लिया है जहां मजदूरों और किसान का खासतौर पर ध्यान रखा गया है। हालांकि इस फैसले के अंदर जितने भी बाहर के मजदूर हैं, जो बाहर से मजदूर आते हैं, वो नहीं आ सकते हैं, उन्हें आवागमन की किसी प्रकार की कोई अनुमति नहीं होगी। यानी कि किसी दूसरे राज्य या जिले से कोई भी मजदूर नहीं आ सकता है, जो जहां पर है अगर वो मजदूर वहीं रहता है और वहां पर उनके उद्योग के जो कार्यस्थल है वहां पर अगर उनके रहने की सुविधा है तो फिर वहां पर उद्योग शुरू हो सकता है। और ये राहत एक बहुत बड़ी हो सकती है मजदूरों के लिए, क्योंकि रिको इंडस्ट्रियल एरिया में बहुत बड़ा स्पेस होता है, वहां पर ये व्यवस्था की जा सकती है अपने अपने स्तर पर और इसके बाद में जो औद्योगिक इकाइयां हैं वो शुरू हो सकती है। साथ में उन्होंने निर्देशित किया है कि जिला चार चार विभागों को, जिसमें जिला कलेक्टर, रिको, जिला उद्योग केंद्र और पुलिस, इन चारों ही विभाग को यह कहा है कि यह आपसी समन्वय स्थापित करें, अधिकारी आपस में बैठक करें और ये सुनिश्चित करें जिससे कि लॉकडाउन के दौरान किसी भी प्रकार का जो उद्योग शुरू होगा उसके अंदर कोई परेशानी ना आए और इसके लिए एक पुख्ता व्यवस्था की जाए। उद्यमी के लिए किसी भी प्रकार की आवश्यकता अगर उसको हो तो वो संबंधित विभाग के अधिकारी से संपर्क कर सके। इसके लिए एक व्यवस्था बिल्कुल उचित ढंग से बनाई जाए, तरीके से बनाया जाए, चाहे वो कलेक्टर के स्तर पर हो, चाहे वो रिको स्तर पर हो, चाहे वो जिला उद्योग केंद्र पर हो और चाहे वो पुलिस के स्तर पर हो। इसलिए चारों विभागों का जिक्र किया गया है कि चारों विभाग आपस में समन्वय स्थापित करें और उद्यमी को एक बड़ी राहत दें जिससे उसको किसी प्रकार की औद्योगिक इकाई चलाने में परेशानी ना आए और मजदूर वर्ग को रोजगार भी इस वक्त मिल सके। संबंधित अधिकारी से संपर्क में उद्यमी रहे, इसकी एक व्यवस्था करने के लिए कहा है। इसके साथ ही मजदूरों और कर्मचारियों के आने जाने में पास की व्यवस्था को सुगम किया जाए। ये साफ तौर पर निर्देशित मुख्यमंत्री ने कर दिया है कि जो औद्योगिक इकाइयां हैं वहां पर जो मजदूर या कर्मचारी जाएगा उसके लिए पास की व्यवस्था उचित तरीके से की जाए। वैसे तो मजदूरों को वहीं रुकना है, लेकिन कई ऐसे कर्मचारी औद्योगिक इकाइयों के होते हैं जो अपने घर जाते हैं, जिसमें उद्यमी भी शामिल होते हैं, तो उनके जो पास की व्यवस्था है उसको सुगम तरीके से किया जाए और इसीलिए इन चारों ही विभागों को आपस में आपस में समन्वय स्थापित करने का निर्देश मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दिया है। इसके साथ में एक बहुत बड़ी घोषणा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने की है कि 21 अप्रैल से जितने आ, सरकारी कार्यालय हैं वो क्रमबद्ध चरणबद्ध तरीके से खोलने के निर्देश उन्होंने दे दिए हैं। यानी कि जो सरकारी कार्यालय हैं जो अभी तक बंद है, हालांकि जो इमरजेंसी सर्विसेज इस वक्त दे रहे हैं, आवश्यक सेवाओं में जो लगे हुए हैं इस वक्त, वो कार्यालय खुले हुए थे, लेकिन वहां पर दूसरे काम इस वक्त नहीं हो रहे थे। लेकिन उसके साथ साथ जो दूसरे विभाग थे वो बंद थे और उन्हीं विभागों के लिए आदेश आदेश आया है कि चरणबद्ध तरीके से अब सरकारी कार्यालय खोलने खोले जाएंगे। इसके लिए निर्देशित साफ तौर पर मुख्यमंत्री ने कर दिया है। लेकिन इसमें भी आ, कुछ नियम, कुछ शर्तें हैं जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने निर्देशित की हैं, जिसमें बताया गया है कि अन्य कार्यालयों में भी आने वाले समय में काम शुरू किया जाएगा और उनमें जो ग्रुप ए है और ग्रुप बी के जो अधिकारी हैं उनकी उपस्थिति आवश्यकता अनुसार सुनिश्चित की जाए। यानी कि यहां पर एक कैटेगरी को डिवाइड कर दिया है, ग्रुप ए और ग्रुप बी के जो अधिकारी हैं वो आवश्यकता अनुसार अपनी उपस्थिति सुनिश्चित करें। इसके साथ ही जो ग्रुप सी और ग्रुप डी के एक तिहाई कार्मिक हैं उन्हीं को बुलाया जाएगा और उनको सोशल डिस्टेंसिंग की पालना वहां पर करनी है। यानी कि जितने भी सरकारी कार्यालय हैं वहां पर ग्रुप और सी, ग्रुप सी और ग्रुप डी के सिर्फ एक तिहाई कार्मिक वहां पर पहुंचेंगे, लेकिन उनको भी जो तमाम सरकारी कर्मचारी हैं, ऐसा नहीं है कि विभागों के अंदर सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं की जाए, अधिकारी सोशल डिस्टेंसिंग को नजरअंदाज कर दें। तो इसको लेकर साफ तौर पर निर्देशित किया है मुख्यमंत्री ने कि सोशल डिस्टेंसिंग की पालना काम के साथ साथ की जाएगी। लेकिन एक बड़ा फैसला यह भी है कि ग्रुप सी और ग्रुप डी के केवल एक तिहाई कार्मिक ही जो कार्यालय हैं वहां पर आ पाएंगे। इसके साथ ही एक बड़ी घोषणा सरकार ने करी है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने की है कि प्रदेश के अंदर सिंचाई के और जो सार्वजनिक निर्माण के जो काम थे जो रुके हुए अभी तक थे, क्योंकि कई तरीके की दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था, लेकिन अब वो दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा। और इसके लिए सरकार ने निर्देशित किया है कि सार्वजनिक निर्माण और सिंचाई के जितने भी काम हैं वो तमाम काम अब शुरू हो जाएंगे। निर्देशित किया है मुख्यमंत्री ने कि ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर सिंचाई की व्यवस्था उचित तरीके से की जाए और इसके लिए तुरंत प्रभाव से कार्यों को वो शुरू कर दिया जाए। लेकिन इसके साथ इस बात का ध्यान भी रखना है कि किसी प्रकार से सोशल डिस्टेंसिंग का जो नियम है वो ना टूटे और अपना स्वास्थ्य खास तौर पर ध्यान में रखना है। स्वास्थ्य संबंधी जो प्रोटोकॉल हैं उनको फॉलो करना है और उन प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए मनरेगा के जो कार्य हैं, क्योंकि ये जो कार्य हैं सार्वजनिक निर्माण के और सिंचाई के जो काम हैं वो मनरेगा के तहत करे किए जाते हैं और मनरेगा के तहत इन कार्यों के अंदर तेजी लाई जाए। साफ तौर पर जब गृह गृह मंत्रालय की ओर से आज जब गाइडलाइन आई है तो उसके अंदर भी मनरेगा के काम को किसानों को राहत देने के बड़ा ऐलान किया गया था और उसी लॉकडाउन के जो गाइडलाइन है उसको मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बैठक में लिया है और उसमें से ये फैसला किया है कि मनरेगा कार्यों के तहत सार्वजनिक निर्माण और सिंचाई के जो काम है वो तेजी के साथ शुरू कर दिए जाएं, जिससे कि ग्रामीण क्षेत्रों में श्रमिकों को एक रोजगार मिले और रोजगार के अधिक अवसर यहां पर पैदा हों। ये एक बार फिर वो फैसला है जिसको हम लगातार कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत लगातार प्रदेश के अंदर मजदूर और किसानों के लिए सोच रहे हैं और उसी के लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ये एक बड़ा फैसला लिया है। साथ में मुख्यमंत्री ने निर्देशित किया है कि प्रदेश में कोरोना संक्रमण के जितने भी हॉटस्पॉट इलाके हैं, जहां जहां पर इस वक्त कर्फ्यू लागू है, वहां पर कर्फ्यू की सख्ती से पालना की जाए, यानी कि वहां पर कर्फ्यू की किसी प्रकार की ढिलाई ना दी जाए, कर्फ्यू से कोई राहत उनको नहीं दी जाएगी और इसके लिए इन क्षेत्रों में किसी को भी आने जाने की इजाजत नहीं होगी और इसमें तमाम सरकारी कर्मचारी भी शामिल हैं। यानी कि साफ तौर पर जिस तरीके से सरकारी कार्यालय खोलने का और चरणबद्ध तरीके से सार्वजनिक निर्माण और सिंचाई के काम औद्योगिक इकाइयों की बात है, लेकिन उसके अंदर यह भी एक महत्वपूर्ण बात है कि जो संक्रमण, कोरोना संक्रमण के हॉटस्पॉट इलाके हैं, जहां जहां पर कर्फ्यू लगे हुए हैं, वहां पर एक तरीके से ये राहत नहीं हो सकती है, वहां के ये एक तरीके से बड़ी चुनौती है। तो सीधे तौर पर 20 अप्रैल तक जिन जिन इलाकों के अंदर किसी प्रकार का केस नहीं होगा, किसी प्रकार से कर्फ्यू अगर वहां पर कोई हॉटस्पॉट नहीं होगा तो ये एक बड़ी राहत की बात होगी। लेकिन अगर वहां पर हॉटस्पॉट है, कर्फ्यू लगा हुआ है, तो ये राहत की खबर उन लोगों के लिए अभी फिलहाल नहीं है, लेकिन बाकी के जो जिले हैं उनके लिए बहुत बड़ी राहत की ये खबर है। इसके साथ में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जब जो मुख्य सचिव डीबी गुप्ता हैं उनके साथ बैठक जब की है तो उसके अंदर एक फैसला और लिया गया है, उसमें निर्देशित किया गया है कि जो भारत सरकार की तीन मई तक की जो गाइडलाइन है लॉकडाउन को बढ़ाने को लेकर, इसको पूरी तरीके से लागू किया जाए, इसको विस्तृत गाइडलाइन जो है वो पूरी तरीके से प्रदेश में सुचारू तरीके से लागू हो और प्रदेश में किसी भी परिस्थिति के अंदर ये lockdown की जो गाइडलाइन है वो ना टूटे, इसकी पालना सुनिश्चित की जाए, इसको इसके लिए निर्देशित उन्होंने किया है। जो corona वायरस की महामारी है उसके दौरान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ये फैसला कर रहे हैं कि आमजन की रक्षा और आर्थिक गतिविधियों को सुचारू बनाया जाए और उसके लिए केंद्र के जो भी गाइडलाइंस आएंगे उसके साथ में समन्वय स्थापित किया जाए और उन समन्वय को स्थापित करते हुए प्रदेश के अंदर औद्योगिक इकाइयों को शुरू किया जाए, जिससे कि जो प्रवासी मजदूर इस वक्त राज, राज, Rajasthan के अंदर हैं और जो मजदूर हैं, जो किसान वर्ग है, उन्हें किसी प्रकार की दिक्कतों का सामना करना ना पड़े। इसको लेकर ये, ये बहुत बड़ा फैसला हुआ है। इस मामले में यह भी हो सकता है कि 20 अप्रैल से पहले पहले एक बड़ी घोषणा और आ जाए, जिस घोषणा के अंदर हो सकता है कि कुछ जो प्लम्बर्स हैं, कुछ इलेक्ट्रिशियंस जो हैं, बिजली जो है, इनको लेकर भी फैसला हो सकता है। हालांकि आज जो निर्देश दिए हैं, इस निर्देश के अंदर इन तमाम सेक्टर को लेकर किसी प्रकार का निर्देश मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने नहीं किया है, लेकिन उम्मीद ये की जा सकती है कि 20 अप्रैल तक अगर आ, ऐसे इलाके जहां हॉटस्पॉट इलाके नहीं है वहां पर एक बड़ी घोषणा और हो सकती है। आज की जो घोषणा थी वो पूरी तरीके से औद्योगिक इकाइयां और मजदूर वर्ग के लिए खासतौर पर मुख्यमंत्री ने की है।